अब बात कर लेते हैं इस iPhone के camera setup के बारे में यहाँ पर हमको एक पिछले साल वाले iPhone 13 Pro से काफी अच्छा बड़ा अपग्रेड देखने को बिलता है camera setup में क्योंकि यहाँ पर अब primary sensor दे दिया गया है हमको 48MP का quad pixel setup इसका मतलब के phone lighting conditions के accordingly still 12MP की photos लेगा लेकिन उसमें detail capture होगी 4 times more और अगर आपको 48MP की photo चाहिए तो pro raw format में आप उसको 48MP में भी ले सकते हैं जो कि अपने आप में एक काफी जबरदस्थ feature है और उसको आप photo को edit कर सकते हैं उसमें काफी सारी details उसमें डाल सकते हैं color grade कर सकते हैं तो primary lens में primary sensor में काफी unique काफी अच्छा upgrade देखने को मिल जाता है यहाँ पर ultra wide camera की अगर बात करें तो यहाँ पर हमको इस बार again 12MP का ही camera देखने को मिलता है लेकिन उसका sensor पिछले iPhone 13 Pro के sensor से double है यानि के दो गुने size का है तो light बहुत अच्छे से capture करेगा उसके अलावा telephoto lens हमको अभी भी zoom capability सिर्फ 3 times तक की देता है यहाँ पर तो I would have expected कि शायद हमको at least 4 times या 5 times 6 times कुछ मिलना चाहिए था या maybe up to 10x optical zoom मिलना चाहिए था बट वो नहीं हुआ है instead of that एक change जो zooming capability में हुआ है वो यह है कि इसमें अब Apple ने add कर दिया है 2x zoom का option इसके main camera में यानि के अब total 4th zoom तक के capability हमको इसमें देखने को मिलती है जिसमें से 0.5 और 3x zoom जो है वो हमको telephoto lens से देखने को मिलता है और जो नॉर्मल 1x और 2x है वो हमको primary जो camera है 48 Megapixel sensor वाला उसके थुरू देखने को मिलता है इसके अलावा एक और जो नया feature आया iPhone 14 सीरीज में यानि के 14 सीरीज के सभी चारो phones में वो है इसका photonic engine तो basically photonic engine जो है वो एक computational photography की technology है so Apple की deep fusion technology है photos की processing के लिए उसको pipeline में और पहले लेकर आ photos जिससे की बहुत जादा improved photos देखने को मिलती है ऐसा Apple ने claim किया है इस technology के बारे में और जो dynamic range है इस computational photography यानि के photonic engine से बहुत ही अच्छे से dynamic range भी capture कर पाता है iPhone अपनी photos में और अगर मैं बात करूँ selfie camera की जो की इस dynamic island के अंदर हमको दे दिया गया है इस बार उसमें भी कुछ improvements देखने को मिले है क्योंकि यहाँ पर भी photonic engine का use किया गया है selfie camera के लिए उसके इलावा autofocus जो feature है वो that comes as a standard feature for selfie camera as well और low light में भी selfie camera की performance पहले से iPhone 13 Pro से काफी better हुई है इसके इलावा हमको यहाँ पर macro mode भी मिल जाता है देखने को जो की हम काफी करीब से objects की photo ले सकेंगे और काफी अच्छी performance वहाँ पर भी देखने को मिलती है अगर overall feedback की बात करूँ तो photos जो camera से आ रही है बेहदी शांदार आ रही है और I think this is one of the best camera phone out there which you can buy right now especially low light की photography इसमें बहुत जादा improvement मेरे को feel हुआ देखने में पुराने iPhones के comparison में जैसे कि मैंने iPhone 13 Pro भी use करके देखा हुआ है iPhone के और पुराने models में use कर रहा था personally भी तो काफी improvement low light photography में overall photography में यहाँ पर हमको देखने को मिलते हैं तो photos के बारे में बात कर ली हमने इसके camera से तो videos के बारे में बात करने से पीछे कैसे रह सकते हैं because this used to be a phone iPhone जो है एक ऐसा phone है जो कि videos के मामले में अपने competitor से हमेशा आगे रहा है बहुत बहुत आगे रहा है तो इस बार भी उन्होंने उसको next level पर लेकर गए है वीडियो performance को क्योंकि last year अगर आपको ध्यान होगा cinematic mode का introduction हुआ था जो कि only full HD तक में video record कर पाता था लेकिन अब cinematic mode के videos 4K up to 30fps में shoot किये जा सकते हैं और इस बार जो वीडियो camera में नई चीज इंट्रड्यूस की गई है वो है action mode यानि के action mode सुनके जैसे कि आपको gopro याद आता होगा या फिर dji के cameras याद आते होंगे action cameras वो feature अब iPhone के cameras के अंदर आ गया है यहाँ पर हम 2.8K up to 60fps तक के action mode में video shoot कर सकते हैं थोड़ा सा cropped रहते हैं बट overall काफी stable देखने को मिलते हैं अगर मैं walk कर रहा हूँ normal step चलते चलते कोई video shoot कर रहा हूँ बहुत ही stable shoot होता है पता भी नहीं चलता है कि मैं walk करते वीडियो बना रहा हू और अगर running करते वे भी बनाता हूँ तो वहाँ पर भी काफी जादा improvement देखने को मिलता है action mode में तो यह है इसकी नई highlight और अगर आपका iPhone जो है 256GB या फिर उससे higher storage वाला model है तो आप ProRes format में 4K up to 30, up to 60 videos भी उसमें record कर सकते हैं overall videos के बारे में अगर मैं बात करूँ एक final outcome तो iPhone के videos पहले भी अच्छे होते थे इसमें iPhone 14 Pro Series में इसको और next level पर लेकर जाये गया है जो की एक बहुत ही अच्छी बात बन जाती है